Good evening. Format देखो, लास्ट क्लास में नोट किया है फॉर्मेट आपने, तो उसमें दोनों जगह है, एक ही जगह है, वही है कैश कलेक्शन फ्रॉम डेटर, दोनों चीजें, ठीक है। चलिए एक ये क्वेश्चन है, ये कहा गया है ऊपर रिवीजन ओनली, तो रिवीजन ओनली का मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो है ही है, कर लेते हैं। शायद ये क्वेश्चन आपको थोड़ा क्लियर ना भी दिखे क्योंकि काफी बड़ा क्वेश्चन लग रहा है ये। तो जितने भी स्टूडेंट है ना, इसको आपके पास बुक है सर, पेज नंबर थ्री क्वेश्चन है, इलस्ट्रेशन नंबर थ्री है आपका ये, एक दो तीन थर्ड है, three point thirteen point eight, page number भी लिख देते हैं। चलो ये पेज नंबर है हमारा थर्टीन पॉइंट एट पे, ठीक है। तो चलिए फटाफट फॉर्मेट बना लेते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पे, ट्वेंटी परसेंट कंप्यूटर पे, फॉर्मेट हम बना लेते हैं जल्दी जल्दी। इसके बाद हमारा अगला टॉपिक स्टार्ट हो जाएगा, दैट इज जो बताया था किस पे है, इनवॉइस प्राइस पे। आपके टॉपिक्स लिखे हुए हैं, क्लियर होना चाहिए कि सर क्या पढ़ेंगे आगे, इसलिए स्टार्ट होने से पहले ही बता दिया। यह है ब्रांच अकाउंट, बहुत छोटा चैप्टर है ये, जल्दी खत्म हो जाएगा, प्रैक्टिस आपने करनी है बस। और अब मैं ये है आपका कौन सा है ये अकाउंट, डेटर अकाउंट बना लेते हैं, ठीक है। चलिए फर्स्ट अप्रैल को कुछ बैलेंसेस दे रखे हैं हमें, तो मैं यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस लिख लूँ, आप बताते जाइएगा क्या क्या है, ठीक है। सबसे पहले हमारा ब्रांच स्टॉक, बताइए क्या है स्टॉक, आप सभी के पास किताब है थ्री सेवेंटी एट। नाउ अगला क्या है हमारा, डेटर, तो डेटर यहाँ पे लिखो कितने हैं, एक लाख पैंतीस हजार, और ये चूंकि ओपनिंग बैलेंस है तो यहाँ भी आएगा ये, ठीक है। पर्सनल कंप्यूटर फोर्टी फाइव थाउजेंड, इसके बाद ब्रांच का बैंक अकाउंट, तो बैंक भी एसेट्स है हमारा, कितने, 650। इसके बाद कुछ ट्रांजैक्शंस हुए हैं उसके बारे में डिटेल है। कहता है ब्रांच का क्या कहता है, अच्छा बैलेंसेस निकालने हैं, क्वेश्चन मार्क लगा दिए हैं। डेटर का निकालो, ब्रांच बैंक का निकालो, पर्सनल कंप्यूटर का निकालो, वो तो जब निकालेंगे नहीं तो होगा नहीं। यहाँ यानी बाय क्लोजिंग, ठीक है, जब जैसे जैसे निकलेगा निकाल लेंगे। आगे कहता है आपका transaction at branch during the year, मतलब साल के दौरान में क्या क्या ट्रांजैक्शंस हुए हैं। पहला कहता है गुड्स ट्रांसफर टू ब्रांच, तो गुड्स सेंट 7। आगे क्या कहता है, गुड्स रिटर्न, तो बाय 15,000। कैश सेल्स कहता है एंड पेड इनटू बैंक, ध्यान रखिएगा कैश जमा करके हमने इसको नहीं दिया, बैंक में जमा किया, तो हम इसके लिए ना एक सिंपल सा बैंक अकाउंट भी बना लेते हैं। बैंक आपका एसेट्स होता है, एक बैंक अकाउंट बना लेते हैं। तो सबसे पहले बैंक में आ जाएगा टू बैलेंस, तो इस ओपनिंग बैलेंस आपको दे रखा था 9650, और पैसे बैंक में किससे आए, कैश सेल्स करके। कितने आए कैश सेल्स करके, यही लिखेंगे। सर यहाँ क्यों नहीं लिखा, क्योंकि यहाँ भेजा ही नहीं है। रेमिटेंस में तो वो पैसा आएगा जो भेजा जाए। इसके बाद कहता है क्रेडिट सेल्स, कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे क्रेडिट सेल्स, कितने रुपए का है क्रेडिट सेल्स, 825। इसके बाद क्या है, sales return by sales return, कितने रुपए है, 3750। Cheque receive from customer on credit sales, यानी बाय बैंक कितने रुपए रिसीव कर लिए, 845। नाउ यहां पे आ जाएगा टू क्रेडिट सेल्स से, यानी डेटर से पैसा आया 845। ध्यान रखिएगा इस बात को, एक जीरो आ रहा है, ठीक है।
आगे आ जाते हैं। आगे कहते हैं डिस्काउंट अलाउड कहाँ जाएगा, कितने रुपए, 7800। आगे बैड डेट्स यहीं जाएगा 1500। आगे कहता है हमारा amount transfer to branch from branch से, तो सर ये है रेमिटेंस में अमाउंट रिसीव, कितने रिसीव करें बैंक से भेजे इसने 8 लाख। तो आप सिंपल सी बात समझो कि मैंने आठ पिचानवे भेज दिया तो बैंक कम हो जाएगा ब्रांच के नाम से। समझ में आया ये बात? पहले देखो, पहले लाइन क्या कहता है, एग्रीगेट अमाउंट, एग्रीगेट का मतलब इकट्ठा किया amount during the year, sorry aggregate amount cash transfer from branch bank, यानी मैंने ब्रांच बैंक से इतने पैसे ट्रांसफर किए, तो किसको ट्रांसफर किए हैं, to HO bank account during the year month wise basis. ठीक है, तो जितने भी पैसे हमारे पास इकट्ठे हुए पहले हमने बैंक में रखे और बैंक में रखने के बाद इकट्ठा पैसा भेज दिया। तो जब हमारे बैंक में पैसे रख रहे थे तो डेबिट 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 हो रहा था, बढ़ रहा था, और जैसे ही हम अपने हेड ऑफिस को भेजेंगे तो हमारा अकाउंट खाली हो जाएगा, तो इसलिए बाय में चली गई और ये यहाँ आ गया। समझ में आया? आगे कहता है रेंट एंड रेट्स कितने हैं, वेजेस 45,000, वेजेस का जनरल एक्सपेंस। आगे कहता है transaction at head office on behalf of branch, ये जो ट्रांजैक्शन दिख रहे हैं ये सभी ब्रांच ने किए हैं, हेड ऑफिस ने नहीं दिए इसके। जैसे गुड्स ट्रांसफर ठीक है सर, अबव, ये भी अबव, कैश रिसीव भी जैसे अबव है, और सैलरी ऑफ ब्रांच स्टाफ 1,52,500, ये भी किसने दिए हैं, ये इसके नीचे जितने भी ट्रांजैक्शन हैं ये ट्रांजैक्शन कौन कर रहा है साहब, तो ये 1,52,500 रुपए खर्च हुए हैं, ये भी किसने दिए होंगे, तो ब्रांच ने दिए होंगे, तो उसका बैंक अकाउंट क्या हो जाएगा, ये देखो समझ में आया, ये यहाँ नहीं आएगा क्योंकि ये खर्चा कौन पेड कर रहा है, ब्रांच कर रहा है। जो वो यहाँ पे वही खर्चा आता है जो कौन करता है, हेड ऑफिस। कैसे पता चला, क्लियरली मेंशन है। ठीक है, नीचे कहता है provide depreciation 20% personal computer पे, तो जो मेरा यहाँ कंप्यूटर बचेगा था कितने का, 45,000, उस पे 20% निकालोगे 45,000 पे तो 9,000। तो सिंपल सी बात है सर, 45,000 का कंप्यूटर है उस पे 9,000 का डेप लग जाएगा, तो बचेगा कितना, पैंतीस छत्तीस हजार।
अब बस टोटलिंग का काम रह गया। यहां से टोटल करके किसका बैलेंस निकल जाएगा? कैश का। कितना? छियानवे पचास, एक लाख छप्पन हजार, आठ लाख पैंतालीस हजार minus one zero one zero six five zero minus eight nine five triple zero minus एक लाख बावन पाँच सौ, ये बच गया छत्तीस आठ सौ पचास बाय बैलेंस, और यही आ जाएगा बैंक। ठीक है, इसके बाद किसका टोटल करें? डेटर, ये आ गया छियानवे नौ सौ साठ पाँच सौ by balance C D minus eight forty five minus सैंतीस सौ पचास minus seventy eight hundred minus पंद्रह सौ, ये आ गया एक दो चार सौ पचास। तो यहाँ आ जाएगा डेटर एक सौ दो। किस किस के आगे क्वेश्चन मार्क था? डेटर भी ढूंढ लिया, बैंक भी ढूंढ लिया और पर्सनल कंप्यूटर भी ढूंढ लिया। स्टॉक भी था क्या? तो स्टॉक का तो क्लोजिंग देना चाहिए इनको, दो सत्तर, ध्यान नहीं दिया तो ये आ जाएगा ना स्टॉक टू सेवेंटी। ठीक है, इस अकाउंट का भी यूज हो गया। सर इस अकाउंट में से सिर्फ यूज क्या करा? सीडी। अगर आपको बैलेंस सीडी दे देता तो जरूरत ही नहीं थी ये अकाउंट बनाने को। और इस अकाउंट से भी यूज क्या करा? सिर्फ बैलेंस सीडी। अगर आपको बैलेंस सीडी दे देता तो ये भी जरूरत नहीं था। तो देखो मैंने पीछे जो अकाउंट में लिखा है कि कौन-कौन से अकाउंट बनेंगे, उसके अंदर एक अकाउंट और ऐड कर देते हैं, that is मैंने ये तो बताया ही था, और समहाउ एक बैंक अकाउंट भी बनाना पड़ सकता है, लेकिन मैंडेटरी तो सिर्फ यही है, बाकी के जितने अकाउंट्स हैं बन भी सकते हैं और नहीं, डिपेंड ऑन कि उसके अंदर से कोई इंफॉर्मेशन हम यूज कर पाएंगे निकाल के। अगर हमारा कोई इंफॉर्मेशन नहीं चाहिए, जैसे डेटर में से क्लोजिंग बैलेंस अगर हमें पहले ही दे रखा है तो जरूरत नहीं है, और कैश रिसीप्ट पहले ही दे रखा है तो जरूरत ही नहीं है, कैश अकाउंट में ओपनिंग और क्लोजिंग बैलेंस बैंक का दे रखा है तो जरूरत नहीं है बनाने की। ठीक है ना सर। इसमें ऑलवेज टू अकाउंट्स बनेंगे, ऐसा नहीं है कि दो अकाउंट बनेंगे हमेशा, रिक्वायरमेंट पे है। जैसे कि फर्स्ट क्लास में जो क्वेश्चन किया था लास्ट वाली क्लास में, उसमें आपने नोटिस किया होगा कि हमने एक ही अकाउंट बनाए थे, ये वाला मैंने काट दिया था क्योंकि इसमें सारी जानकारी गिवन थी। ठीक है ना। इसके बाद आज जो दूसरा करा उसमें जरूरत पड़ गया था क्लोजिंग बैलेंस निकालने को, तो थ्री सेवेंटी एट, एक लाख पैंतीस पाँच सौ, पैंतालीस हजार छियानवे पचास।
Five six eight one five zero, ठीक है, इसका टोटल कर लेते हैं और यही टोटल इधर आ जाएगा। नाइन एट नाइन्टी फाइव, पंद्रह हज़ार, छत्तीस हज़ार, ये आ गया तेरह पचपन तीन सौ, तेरह पचपन तीन सौ, इधर क्या आ जाएगा to net profit. Sir minus five six eight one five zero, seven sixty two, छप्पन हज़ार और छिहत्तर तीस, ये आ गया। लॉस आ रहा है इसमें देखो, हाँ एक minute, transaction at branch during the year, transaction at head office, अच्छा हमने गलत पढ़ लिया। इसके अंदर कहता है ये वाला ट्रांजैक्शन ब्रांच ने करा है और ये ट्रांजैक्शन हेड ऑफिस ने किया है on the behalf of branch. चलो बैंक अकाउंट मिसमैच है, तो इसका मतलब, चलो मैं दोबारा लाइन पढ़ देता हूँ ना। यहाँ कहता है ट्रांजैक्शन एट ब्रांच, ये ब्रांच ने किए हैं, हमने उल्टा पढ़ लिया इसको। और ये ट्रांजैक्शन करें किसने, हेड ऑफिस ने, on the behalf of branch. तो यहाँ पे ये सब इधर शिफ्ट करना है। चलो इसमें से सैलरी डिलीट मार दे, बस सैलरी तो डिलीट होगा, और ये पूरा एज it is उठा लेते हैं। आएगा क्या यहाँ? ये भी चेंज हो जाएगा, सिर्फ रेंट आ जाएगा, है ना, रेंट नहीं सैलरी। एक बावन पाँच सौ। अब यहाँ पे सीडी कुछ और आएगा, one zero one zero six five zero minus fifty six thousand forty five thousand और छिहत्तर तीस, सेवन जीरो टू जीरो, तो ये भी अलग हो गया, सेवन जीरो टू जीरो, तो साहब ये भी अलग हो गया।
फिर भी इसमें तो लॉस ही आ रहा है क्या, क्योंकि इतना अमाउंट तो आ नहीं रहा। तो चलो छप्पन इक्यासी पचास सात लाख बासठ हजार एक बावन पाँच सौ चौदह बयासी छः सौ पचास, ये तो बहुत ज़्यादा आ गया। सात पाँच बारह तेरह चौदह बयासी छः सौ पचास चौदह बयासी, सबको माइनस कर रहे थे, माइनस माइनस छत्तीस हजार एक सौ पाँच पाँच सौ पचास, लॉस आ गया one fifty seven one eight zero. इधर लिख देता हूँ, चेक करिए, one fifty seven one eight zero यही आ रहा है, ठीक है। तो सर इस क्वेश्चन में भाई जो बच्चे लाइव हैं वो भी एक बार एरर चेक करा करिए कि क्या आ रहा है। सौरभ, सृष्टि, शालिनी, शशि, जितने भी स्टूडेंट लाइव हैं, पहले तो देखो मैंने इसके कितने क्वेश्चन किए हैं, तीन। ये तीनों पहले आपने सेल्फ करने हैं, तभी आपको आगे चैप्टर आएगा, क्योंकि आएगा आईपी प्राइस आएगा और मेरे ख्याल दस तक के क्वेश्चंस आईपी प्राइस के हैं, दस से बारह तक के। उसके बाद स्टॉक डेटर सिस्टम स्टार्ट होगा और चैप्टर खत्म हो जाएगा ये, ठीक है ना। डिपार्टमेंटल भी इतना बड़ा चैप्टर नहीं है और लीज एक बड़ा चैप्टर ही मान लो वो हो गया। फाइनल अकाउंट एनपीओ सबसे लास्ट में करेंगे हम।